नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है accountrix चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे real account का गोल्डन रूल क्या है। जी हाँ दोस्तों, हम accounting में journal entry करते हैं। journal entry करने के लिए accounting में जो भी अकाउंट्स हैं उनके अलग अलग रूल्स हैं, जिसको हम कहते हैं गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंट्स। इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि real account का गोल्डन रूल्स क्या है। तो दोस्तों हम सबसे पहले देख लेते हैं कि real account क्या होता है। दोस्तों अकाउंट्स के बारे में हमने डिटेल में स्टार्टिंग से पूरा वीडियो बना रखा है। अगर आप स्टार्टिंग से अकाउंट्स को समझना चाहते हो तो आप उन वीडियो को देख सकते हो। यहाँ हम सभी अकाउंट्स का रूल समझ रहे हैं और इसमें हम समझ रहे हैं real account का रूल। तो real account जो होता है, बिजनेस का जो भी असेट्स होता है, यानी कि बिजनेस का जो भी संपत्ति होगा वो हम real account कहते हैं। ओके, इसका रूल क्या है, इसका गोल्डन रूल क्या है, इसकी हम journal entry कैसे करेंगे, तो उसके लिए क्या रूल है। क्या हम जब टैली में accounting करेंगे, जब वहां एंट्री करेंगे तो वहां डेबिट क्रेडिट यही होता है। टैली में एक अकाउंट डेबिट होगा तो एक अकाउंट क्रेडिट होगा। तो डेबिट कौन सा अकाउंट कब होगा और क्यों होगा, क्रेडिट कौन सा अकाउंट होगा क्यों होगा, इस चीज को हमें समझना है और इसको समझने के लिए यह रूल बना हुआ है। तो डेबिट क्या होता है, डेबिट हम कब करेंगे real account में। दोस्तों डेबिट का मतलब what comes in, मतलब अगर बिजनेस में कोई संपत्ति या कोई असेट्स आए तो उसे डेबिट करना है। ओके, डेबिट में यह ध्यान रखना, अगर बिजनेस में कोई संपत्ति आए तो उसको डेबिट साइड में लिखना है। ओके, क्रेडिट में अगर बिजनेस से कोई संपत्ति जाए तो उसको क्रेडिट साइड लिखना है। ओके दोस्तों, यह ध्यान रखना कि जब भी accounting करोगे आप बिजनेस के पर्पज से ही करोगे, मतलब बिजनेस के एंगल से ही करोगे। यह देखोगे कि बिजनेस में कौन सी एक्टिविटी हो रही है, उसी हिसाब से आप एंट्री करोगे, क्योंकि हम accounting कर रहे हैं बिजनेस का, किसी पर्सन का या किसी ऑनर का या मालिक का accounting नहीं कर रहे हैं। इसलिए ध्यान रखना हमेशा accounting बिजनेस के एंगल से ही होगा। तो हमने क्या देखा, real account का रूल जो है, डेबिट मतलब what comes in, अगर बिजनेस में कोई संपत्ति आए तो उसको डेबिट कर देना है, अगर बिजनेस से कोई संपत्ति जाए तो उसको क्रेडिट कर देना है। तो इसकी एंट्री हम करते हैं, कि कुछ एग्जाम्पल्स को हम देखते हैं, फिर और ज्यादा क्लियर होगा। मान लीजिए दोस्तों बिजनेस में परचेज कंप्यूटर इन कैश तीस हजार, मतलब बिजनेस में तीस हजार का कंप्यूटर खरीदा गया कैश में। अब जो कंप्यूटर है यह बिजनेस के लिए असेट्स है, यह बिजनेस का संपत्ति है, और जो कैश है वह भी बिजनेस का असेट्स है, वह भी बिजनेस के लिए संपत्ति है। इसकी हमें जर्नल एंट्री पास करनी है। तो जर्नल एंट्री पास करने के लिए हमें यह रूल देखना है। रूल क्या कहता है? डेबिट, अगर बिजनेस में कोई संपत्ति आए तो उसको डेबिट करना है, अगर बिजनेस से कोई संपत्ति जाए तो उसको क्रेडिट कर देना है। तो यहाँ इस एंट्री में आपको क्या दिख रहा है? कंप्यूटर जो है असेट्स बिजनेस में आ रहा है कि जा रहा है। तो हमने कंप्यूटर को परचेज किया है तो वह बिजनेस में आ रहा है, तो यहाँ हम डेबिट करेंगे कंप्यूटर अकाउंट को, कितने में? तीस हजार से परचेज किया है, तो डेबिट कंप्यूटर अकाउंट तीस हजार। ओके, अब कैश अकाउंट हमने कैश में परचेज किया है, तो कैश अकाउंट जो है बिजनेस से कैश आ रहा है कि जा रहा है? सर जी बिजनेस से कैश जा रहा है, क्योंकि जब हमने कंप्यूटर परचेज किया तो उसके लिए हमने कैश दिया। अब मान लीजिए हमारे बुक में कैश इन हैंड पचास हजार था, तो हमने तीस हजार का कंप्यूटर खरीद लिया कैश में, तो बिजनेस से तीस हजार तो चला गया ना, कैश इन हैंड हमारा कम हो गया। तो यह देखा जा रहा है कि बिजनेस से कैश गया, तो जो बिजनेस से जाए, जो भी असेट जाए उसको हम क्रेडिट कर देते हैं। तो हम क्रेडिट कर देंगे कैश अकाउंट तीस हजार। देखिए हमने यह एंट्री पास कर दिया, परचेज कंप्यूटर इन कैश तीस हजार, तो हमने डेबिट कर दिया कंप्यूटर अकाउंट तीस हजार और क्रेडिट कर दिया कैश अकाउंट तीस हजार। तो हमने जो डेबिट क्रेडिट कर दिया फार्मूला से किया ना, तो जो कंप्यूटर है वह बिजनेस के लिए असेट्स है, वह बिजनेस में आ रहा है तो उसको हमने डेबिट कर दिया, और जो कैश अकाउंट है वह बिजनेस का भी असेट्स है और वह बिजनेस से जा रहा है तो उसको हमने क्रेडिट कर दिया। ओके, अगली एंट्री हम देखते हैं, सेल मशीनरी इन कैश, कितने में? पचास हजार में। मशीनरी को हमने सेल कर दिया है पचास हजार में। देखो यहाँ सेल सेल मशीनरी लिखा गया है, सेल गुड्स नहीं लिखा गया है, क्योंकि मशीनरी जो है वह बिजनेस का असेट्स है, फिक्स असेट्स है। तो हमने यहाँ अपने फिक्स असेट्स को ही सेल कर दिया है, कितने में? पचास हजार में, वो भी कैश में। तो इसकी एंट्री कर देना है। तो इसकी एंट्री करने के लिए real account का फार्मूला क्या कहता है? बिजनेस में जो आए उसको हम डेबिट करते हैं और बिजनेस से जो जाए उसको हम क्रेडिट करते हैं। तो यहाँ बिजनेस में क्या आ रहा है?
कैश आ रहा है क्योंकि हमने मशीनरी को सेल किया है, तो मशीनरी जो है बिजनेस से गया, जब हमने उसको बेच दिया तो बिजनेस से हो गया। जब मशीनरी गया तो और हमने बेचा किसमें, कैश में बेचा, तो बिजनेस में पचास हजार कैश आया, तो कैश आया तो डेबिट कैश अकाउंट पचास हजार जो आ रहा है, बिजनेस में कैश आ रहा है तो असेट्स है कैश, तो डेबिट कैश अकाउंट पचास हजार और क्रेडिट गया बिजनेस से क्या, कौन सी असेट्स गई, मशीनरी गई, तो क्रेडिट मशीनरी अकाउंट पचास हजार। यह क्लियर हुआ अच्छी तरीके से दोस्तों, समझ में आ रहा है क्या real account का जो गोल्डन रूल है, जो उसका फार्मूला है। ओके, आगे एक एंट्री और हम देखते हैं, परचेज फर्नीचर एक लाख में, एक लाख में फर्नीचर परचेज किया और वो भी हमने उसका पेमेंट किया बाय चेक यानी कि बैंक से। अब इसकी एंट्री करना है दोस्तों। फर्नीचर जो है वह बिजनेस का असेट्स है, तो यहाँ देखा क्या जा रहा है, फर्नीचर जो है बिजनेस में आ रहा है, तो बिजनेस में जो असेट्स आता है उसको हम डेबिट करते हैं। तो फर्नीचर हमारा आ रहा है तो डेबिट फर्नीचर अकाउंट कितने का है, एक लाख का। डेबिट अकाउंट फर्नीचर अकाउंट को हमने डेबिट कर दिया एक लाख से। अब जब फर्नीचर अकाउंट एक लाख से डेबिट हो गया, जो दूसरा अकाउंट होगा क्रेडिट होगा। दूसरा अकाउंट कौन सा होगा, हमने चेक से पेमेंट किया है, तो चेक से मतलब यहाँ चेक अकाउंट नहीं लिखा जाएगा, बैंक अकाउंट लिखा जाएगा। तब चेक गया तो बैंक से गया, तो जो भी आपके बिजनेस का बैंक होगा आप क्रेडिट कर दोगे, credit S B I account एक लाख। अब एस बी आई अकाउंट जो बैंक अकाउंट है वह कौन सा अकाउंट है, या सर पर्सनल अकाउंट है। पर्सनल अकाउंट का क्या रूल कहता है, जो गिवर है उसको हम क्रेडिट करते हैं और जो रिसीवर है उसको हम डेबिट करते हैं। तो यहाँ एस बी आई अकाउंट जो है गिवर है, उसको हम क्रेडिट कर रहे हैं। यह एंट्री समझ में आ गई। फर्नीचर अकाउंट बिजनेस का असेट्स है और फर्नीचर अकाउंट जो असेट्स है वह बिजनेस में आ रहा है, इसलिए हम डेबिट फर्नीचर अकाउंट एक लाख से और हमने पेमेंट किया बैंक से, तो एस बी आई अकाउंट जो हमारा बैंक अकाउंट है उसको हम क्रेडिट कर देंगे एक लाख से। यह ट्रांजैक्शन समझ में आ गई। आगे एक ट्रांजैक्शन और हम देखते हैं, परचेज गुड्स इन कैश दस हजार में हमने गुड्स परचेज किया दस हजार में। अब देखिए दोस्तों, यहाँ हमने लिखा है परचेज गुड्स, अब यहाँ हमने लिखा था परचेज फर्नीचर, यहाँ हमने लिखा था परचेज कंप्यूटर, यानी कि अब यहाँ हमने लिखा है परचेज गुड्स। तो गुड्स का मतलब यह हो गया कि जो बिजनेस जिस वस्तु का बिजनेस करता है वह उसके लिए गुड्स कहलाता है।
अब मान लीजिए अगर हमारा बिजनेस कंप्यूटर का होता कि हम कंप्यूटर परचेज करते हैं और उसमें प्रॉफिट लेकर उसको रीसेल करते, तब यहाँ हम परचेज कंप्यूटर नहीं लिखते, फिर यहाँ परचेज गुड्स लिख देते हैं। लेकिन हमारा कंप्यूटर का बिजनेस नहीं है तो इसलिए कंप्यूटर हमारा असेट्स होगा, तो हम यहाँ उसका अकाउंट बनाएंगे असेट्स में परचेज कंप्यूटर और कंप्यूटर अकाउंट बनाएंगे। लेकिन यहाँ पर हमने क्या लिखा है, परचेज गुड्स। तो गुड्स मतलब जिसका हमारा हमारे बिजनेस, जिस चीज का हम बिजनेस करते हैं, जो हमारा बिजनेस है, जो वस्तु हम खरीदते हैं और उसको रीसेल करते हैं, वह हमारा गुड्स है। तो यहाँ क्या होगा, तो यहाँ परचेज अकाउंट बनेगा और परचेज अकाउंट डेबिट होगा। परचेज अकाउंट डेबिट दस हजार से, और हमारे बिजनेस से कौन सा असेट जा रहा है, कैश जा रहा है, तो क्रेडिट कैश अकाउंट दस हजार। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आप real account के गोल्डन रूल को समझ गए होंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ जो परचेज अकाउंट है ना, कुछ लोगों का अपना अलग अलग मत है। उसमें क्या है, कुछ लोग परचेज अकाउंट को नॉमिनल अकाउंट बोलते हैं, कुछ लोग real account बोलते हैं, और इसके अलग अलग तर्क है। इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, तो नॉमिनल है कि रियल है। अब नॉमिनल लोग क्यों बोलते हैं, जैसे नॉमिनल का रूल क्या है कि बिजनेस का जो भी खर्चा है या जो भी इनकम है वो सब नॉमिनल है। तो परचेज को जो क्या है, खर्चे के एंगल से देखा गया कि जब हमने परचेज किया तो परचेज मतलब हमारा खर्चा हो गया, इसलिए नॉमिनल बोलते हैं। और real account में जो है स्टॉक को भी असेट्स माना गया, करंट असेट्स आपका स्टॉक, जो गुड्स है आपका यह असेट्स होगा ना, तो आपने गुड्स परचेज किया है, क्योंकि जो स्टॉक आपका जो गुड्स है वह आपका स्टॉक है। आपने गुड्स परचेज किया, सेल किया, सेल परचेज के बाद जो आपका गुड्स बच गया वह आपका स्टॉक कहलाता है, और आपका स्टॉक जो है करंट असेट्स है, तो इसलिए इसको हम असेट्स बोलते हैं। और यह real account में है, तो रियल के हिसाब से आपने परचेज किया गुड्स तो आपका असेट्स आया, जो आया उसको हमने डेबिट कर दिया। तो यहाँ परचेज अकाउंट डेबिट दस हजार से और कैश गया तो क्रेडिट कैश अकाउंट दस हजार। दोस्तों आगे वाली वीडियो में हम नॉमिनल अकाउंट का रूल समझेंगे कि नॉमिनल अकाउंट की एंट्री हम कैसे करेंगे। अभी दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको real account को समझने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हमने बहुत डिटेल में नॉमिनल अकाउंट का ओ सॉरी real account का आपको रूल बता दिया। इससे पहले हमने पर्सनल अकाउंट को पढ़ा था। तो आपके पास कोई भी सामने कोई भी ट्रांजैक्शन हो, आप उसको अच्छी तरीके से पहचान जाओगे या कौन सा अकाउंट है, तो उसके बाद उसके रूल को पहचान जाओगे, इसमें कौन सा रूल लगेगा, तो आप तुरंत एंट्री उसकी पास कर दोगे। तो इस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, आप स्टार्टिंग से अगर पूरा अकाउंट समझना चाहते हो तो मेरी जो फर्स्ट वीडियो है स्टार्टिंग से आप देखिए, आपको बिल्कुल एकदम क्लियर हो जाएगा कि अकाउंट्स आपको इतना इजी लगेगा, आपको इंटरेस्ट आएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो के बारे में आप कमेंट करके बताना कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। नमस्कार, धन्यवाद।